Hello everyone, welcome to Pariksha zone, शिक्षा से परीक्षा तक। आज हम पढ़ने वाले हैं रेलवे का इतिहास, ठीक है। हाँ, अब सेट हो गया है। रेलवे का इतिहास आज हम पढ़ेंगे कि भारत में रेलवे कब बना, कैसे सारी चीज़ें हुई। मैं आपको कहता था ना कि मैं कराऊंगा ये टॉपिक, तो आज हम इस टॉपिक को करने वाले हैं। थोड़ा बड़ा टॉपिक है, मैं पूरा डिटेल में बताऊंगा सभी एग्जाम के लेवल के हिसाब से, तो शायद दो क्लास लग जाए, देखते हैं कितना टाइम लगेगा। और आज आपके लिए मैंने जो पहली क्लास में पढ़ाया था मराठा एम्पायर, उसके क्वेश्चंस लेके आया हूं मैं कुछ, ठीक है। तो अगर कुछ नया क्वेश्चन हो तो वो नोट्स में ऐड कर लेना। अगर जिसने अब तक पहली क्लास नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में जाइए, Modern history के नाम से प्लेलिस्ट होगी, उसमें जाके पहली क्लास को देखना, मराठा एम्पायर वहां पे मैंने कराया है आप सभी को, ठीक है। तो आपको मराठा एम्पायर देख लेना है, उसके बाद क्वेश्चन ही आपसे आसानी से हो जाएंगे, जो नहीं होंगे वो आप लिख लेना, ठीक है। तो क्वेश्चंस को नोट किया कीजिए, पीडीएफ आपको मैं Telegram ग्रुप में प्रोवाइड करा देता हूं। तो चलिए अब हम ये शुरू करते हैं, railway in india. एक मिनट, ये फोन को स्टेबल कर लूं मैं। चलिए अब कैमरा सेट है। तो यहाँ पे बात करेंगे कि 18, अब इसको बिल्कुल शुरू से जानते हैं, बेसिक से। बात है 1846 की। 1846 में भारत के गवर्नर कौन था? लॉर्ड हार्डिंगे। लॉर्ड हार्डिंगे ये पहली बार डिस्कस करते हैं भारत में रेलवे ट्रांसपोर्ट को शुरू करने के लिए। किस पर्पज के लिए? मिलिट्री पर्पज के लिए। रेलवे का ट्रांसपोर्ट शुरू किया जाए मिलिट्री पर्पज के लिए, क्योंकि अंग्रेजों को अपनी सेना को पूरे भारत में भेजना होता था दूर दूर इलाकों में, तो वैसे उन्हें बाय रोड जाने में काफ़ी टाइम लगता था, ठीक है। तो इसलिए वो क्या सोच रहे थे कि भारत में रेलवे की शुरुआत की जाए। तो इस पे पहली बार विचार लॉर्ड हार्डिंगे ने 1846 में किया। फिर उसके बाद आगे बात चलती है ऐसी, तो आ जाता है 1853। तो लॉर्ड डलहौजी, आपने सुना होगा ना, लॉर्ड डलहौजी। जब मैंने आपको गवर्नर जनरल पढ़ाया था, जब मैंने आपको कहा था ना मैं रेलवे अलग से कराऊंगा, तो आज मैं करा रहा हूं लॉर्ड डलहौजी। लॉर्ड डलहौजी क्या करते हैं, भारत में रेलवे की स्थापना करते हैं, और इन्हीं को भारत में फादर ऑफ रेलवे कहा जाता है, फादर ऑफ इंडियन रेलवे। लिख लो, father of Indian railway. Bharat में रेलवे का जनक किसे कहा जाता है? हिंदी में बोल रहा हूं, रेलवे का जनक लॉर्ड डलहौजी को कहा जाता है। आगे चले, चलिए पहली ट्रेन, फर्स्ट ट्रेन या फर्स्ट ट्रैक बोल लो, कहां से कहां तक थी? जो रेलवे लाइन, ट्रैक कहेंगे ना उसे हम, तो पहली रेलवे लाइन जो थी हमारी वो थी कोलकाता टू, लिखो कोलकाता टू रानीगंज। लो हिंदी में भी लिख देता हूँ, हिंदी वाले बच्चों को प्रॉब्लम रहती है, समझ नहीं आता है, ठीक है। तो कोलकाता से रानीगंज। अब हिंदी इंग्लिश में तो आप लिख लोगे ना, रानीगंज एक नाम है, इंग्लिश में भी वही है और हिंदी में भी वही है। जो मतलब मुश्किल टर्म होगी मैं उसको दोनों भाषा में बोल दूंगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। चले आगे, चलिए अब आगे चलते हैं। थोड़ा सा कैमरा आज अनस्टेबल है, कोई दिक्कत नहीं है, आपको समझ आ रहा होगा। मैं ना कैमरे को एक काम करता हूँ, क्लोज कर देता हूँ इसको अभी कुछ देर के लिए, एंड में ले आएंगे जब क्लास खत्म करेंगे, ठीक है। चलिए, कोई प्रॉब्लम तो होती नहीं है वैसे कैमरे से, आपको तो पढ़ने से मतलब होना चाहिए। चलिए तो अब यहाँ पे बात कर लेते हैं कि पहली ट्रेन इंडिया में कब चलाई गई। तो पहली ट्रेन जो चलाई गई, फर्स्ट ट्रेन, फर्स्ट ट्रेन 16 अप्रैल 1853 को ये ट्रेन चलाई जाती है, ठीक है। कहां से कहां तक? बम्बई, बम्बई टू थाने, बम्बई टू, टू थाने, ठीक है। बम्बई से थाने तक ये ट्रेन चलाई जाती है। इस ट्रेन को एक नाम दिया गया था, क्या वो इंग्लिश में ही है भाई अब, black beauty train, black beauty train, ठीक है। अब बात कर लेते हैं, आप आजकल एक टर्म सुनते होगे ना, एफडीआई। एफडीआई का मतलब क्या होता है? फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, कि बाहर की कंपनियां भारत में निवेश करती हैं, उसको कहते हैं हम फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, ठीक है। तो रेलवे में 1856 में इसको अलाउड कर दिया गया कि बाहर की कंपनियां आके रेलवे में निवेश कर सकती हैं, और रेलवे को मतलब रेलवे में काफ़ी ज़्यादा काम होना बाकी था, तो उसके लिए रुपयों की ज़रूरत भी थी, तो सब चीज़ों की ज़रूरत थी, तो इसीलिए क्या किया गया, इस चीज़ का गठन किया गया, मतलब कि एफडीआई को अलाउड कर दिया गया भारत में रेलवे के अंदर, ठीक है। किसके द्वारा किया गया था? तो उस टाइम के गवर्नर कौन थे? लॉर्ड कैनिंग। लॉर्ड कैनिंग द्वारा 1856 में भारत में रेलवे में एफडीआई को मंजूरी दे दी गई। अब ऐसे ही आगे बात करते हैं, आ जाती है बात 1869 में, ठीक है। पूरा रेलवे इतिहास बिल्कुल शुरू से 1846 जब से उसकी चर्चा शुरू हुई टू लास्ट तक बिल्कुल सारा बताऊंगा, ठीक है। अट्ठारह सौ उनहत्तर, अट्ठारह सौ उनतीस की बात कर लेते हैं हम। तो लॉर्ड मायो ने, उस टाइम पे गवर्नर कौन था? लॉर्ड मायो, लॉर्ड मायो। और शायद आपको पता होगा इस टाइम पोस्ट बदल के क्या हो गई थी, वाइसराय की पोस्ट हो गई थी 1857 की क्रांति के बाद। लॉर्ड मायो, ठीक है। लॉर्ड मायो ने क्या किया, रेलवे, रेलवे, अब हिंदी इंग्लिश में रेलवे वैसे ही लिखा जाता है, मैनेजमेंट, मैनेजमेंट का मतलब समझते हो ना, management company, railway management कंपनी का गठन किया किसने? लॉर्ड मायो ने, ठीक है, समझ गए इस बात को। इसमें टोटल कितनी कंपनियां बनाई गई थी? तैंतीस कंपनियां इसका पार्ट थी, ठीक है। ये एक तरीके से जैसे आज की रेलवे कॉर्पोरेशन है ना, ऐसे बना दिया गया था। अब इसमें ये जो तैंतीस कंपनियां थी उसमें से चार कंपनियां तो किसके पास थी? देसी रियासतें, देसी रियासतें, रियासत जिसको हम कह देते हैं, देसी रियासत, ठीक है, देसी रियासतों के पास थी चार कंपनियां तो। उसके बाद बची चौबीस कंपनियां जो थी वो किसको पास थी? प्राइवेट सेक्टर, मतलब प्राइवेट कंपनी जिन्हें हम कहते थे, प्राइवेट थी, ठीक है। और बची कितनी? चौबीस और चार अट्ठाईस, तैंतीस थी, तो पांच बची। पांच किसके पास थी? गवर्नमेंट के पास, सरकार के पास, मतलब अंग्रेजों के कंट्रोल में थी पांच कंपनियां, ठीक है। बट मायो ने क्या किया, ये तो अभी कंपनियां ना रेलवे के विकास के लिए सब चीज की जा रही थी कि अलग अलग कंपनियां बनाई जा रही थी, प्राइवेट हाथों में रेलवे को दिया गया था। बट मायो ने क्या किया, जो उस टाइम के लॉर्ड मतलब वाइसराय थे, उन्होंने क्या किया, एक लिमिट सेट करी कि तुम 25 साल बाद सारी चीजें भारत सरकार को सौंप दोगे, मतलब ब्रिटिशर्स को सौंप दोगे। 25 साल तक तुम इसमें अपनी कंपनियों को चला सकते हो और प्रॉफिट कमा सकते हो। उसके बाद आपको सारी चीजें, अपना सारा बिजनेस भारत सरकार को, मतलब ब्रिटिशर्स को देना पड़ेगा। क्लियर है? तो ऐसा इसलिए किया गया था कि बिल्कुल रेलवे प्राइवेट हाथों में ना चला जाए, सरकार के अंडर में रहे, तो ये ऐसा किया गया था, ठीक है। चलें आगे। अब अब बात आ जाती है अट्ठारह सौ नब्बे की। ब्रिटेन में एक्ट पास होता है भारत के लिए, इंडियन रेलवे एक्ट, क्योंकि आपको पता था भारत का सारा काम कहां से होता है? ब्रिटेन से। इंडियन रेलवे एक्ट अट्ठारह सौ नब्बे, उस टाइम पे गवर्नर कौन था? Lord Lansdowne, Lord Lansdowne उस टाइम पे ये थे, ठीक है। चलें आगे। अब ऐसे ही चल रहा था तो क्या होता है उसके बाद उन्नीस सौ पाँच में आ जाइए आप। ऐसे देखो मैं बिल्कुल टाइम पीरियड से पढ़ा रहा हूं, बिल्कुल अट्ठारह सौ छियालीस से उन्नीस सौ पाँच तक आ गए। अब उन्नीस सौ पाँच मार्च का महीना था। उन्नीस सौ पाँच मार्च के महीने में इंडियन रेलवे, इंडियन रेलवे बोर्ड जो आज भी है, भारतीय रेलवे बोर्ड का गठन किया गया। भारतीय रेलवे बोर्ड का गठन किया गया किसके द्वारा उस टाइम पे बताओ? लॉर्ड कर्जन था ना वाइसराय, लॉर्ड कर्जन के द्वारा, ठीक है। और लॉर्ड कर्जन ने याद होगा आपको बंगाल विभाजन भी किया था और कल एक क्वेश्चन कराया था, इसी के टाइम पे जॉर्ज पंचम ने आके बंगाल विभाजन को रद्द भी कर दिया था, याद है ना आप सबको ये बात। तो चले आगे। तो ये हुआ हमारा 1905 में ये चीज हुई थी, ठीक है। और सबसे ज्यादा अगर हम बात करें कि डेवलपमेंट कब हुआ रेलवे का, भाई रेलवे का विकास सबसे ज्यादा किसके समय में हुआ, तो वो समय था कर्जन का ही, लॉर्ड कर्जन, ये बोर्ड लॉर्ड कर्जन का, ठीक है। लॉर्ड कर्जन के समय में भारतीय रेलवे का सबसे ज्यादा विकास किया गया। अब हम आगे बात करते हैं कुछ 1950 की एक बात बता देता हूं मैं, फिर आपके बा-, इसके बाद कुछ स्टैटिक बातें करेंगे, ठीक है। 1950 में नेशनलाइजेशन कर दिया जाता है, मतलब राष्ट्रीयकरण, हिंदी में क्या कहेंगे, राष्ट्रीयकरण, ठीक है। तो लिख लीजिएगा आप, मैं लिख देता हूं इंग्लिश में, मैं हिंदी में बोल रहा हूं राष्ट्रीयकरण, नेशनलाइजेशन, ठीक है। किसका, रेलवे का। अब मतलब पूरी रेलवे एक जगह से कंट्रोल होगी, ये किया गया इसके तहत, ठीक है। चलें आगे। चलिए अब कुछ नई बातें जानते हैं जो स्टैटिक बात होती है, आपको पता होनी चाहिए। मैं पूछूं पहली, पहली इलेक्ट्रिक रेल जो बिजली द्वारा चलती थी वो ट्रेन के बारे में बताइए, क्या बताओगे आप इसके बारे में? इसके बारे में आपको बताना है कि इस ट्रेन का नाम क्या था, ये कहाँ से कहाँ तक के लिए चली थी और कब चली थी। तो अगर हम इसकी मैं आपको बताऊं तो 3 फरवरी, वो डेट थी 3 फरवरी 1925। बच्चों 3 फरवरी 1925 को ये ट्रेन मुंबई से, बंबई से कुर्ला की तरफ चलती है, कुर्ला, ठीक है, मुंबई टू कुर्ला, इंग्लिश में लिख देता हूँ कुर्ला, ठीक है। मुंबई से कुर्ला की तरफ चलती है और इस ट्रेन का नाम क्या रखा गया था, दक्कन क्वीन, हिंदी में दक्कन क्वीन और इंग्लिश में डेक्कन क्वीन, ठीक है। तो इस ट्रेन का नाम था डेक्कन क्वीन। आगे चलें अब इसमें। अब बात करूं मैं अगर आपसे, आप मेट्रो बहुत सुनते हो तो पहली मेट्रो, फर्स्ट मेट्रो कहां पे चलाई गई? फर्स्ट मेट्रो बता सकता है कोई? पहली मेट्रो की बात करें तो पहली मेट्रो कहां पे चलाई गई? तो पहली मेट्रो 24 अक्टूबर दिल्ली में नहीं थी ये, 1984 में दमदम, दमदम से कहां तक? ताली, टालीगंज बोल दो इसको, टालीगंज तक, ठीक है। वैसे इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, अब जो सेकंड मेट्रो वो कुछ ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, ठीक है। तो अगर सेकंड मेट्रो की बात करें हम, सेकंड मेट्रो जो सेकंड मेट्रो की बात कर लें तो ये 24 अक्टूबर 2002 को दिल्ली में चलती है, शाहदरा से लेके, कहाँ से, शाहदरा से लेके हमारा जो तीस हजारी कोर्ट है ना, तीस हजारी तक पहली मेट्रो चलाई जाती है दिल्ली में। तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि नेशनल कैपिटल से रिलेटेड है, हमारी राजधानी से रिलेटेड है देश की, तो इसलिए ज़्यादा पूछा जा सकता है। अब मैं पूछूं आपसे, भारतीय रेलवे का एक मोटो मतलब टैगलाइन होती है ना, जैसे टैगलाइन होती है तो वो आपको बतानी है क्या है। तो इसकी टैगलाइन लिखिए आप, टैगलाइन, टैगलाइन लिखिए सुरक्षा, ठीक है, सुरक्षा, सुरक्षा संरक्षणा, मतलब इसको ऐसे लिखते हैं संरक्षा एंड और समय पालन, ठीक है ना। क्लियर आपको इतनी बात आ गई समझ में? चलें आगे अब। तो आपको मुझे लग रहा है आपको समझ आ रहा होगा ये सब कुछ। तो हमने काफ़ी सारी बातें जान ली हैं इसके बारे में, अभी और बातें भी हम इसके बारे में जानते हैं। चलिए, विवेक एक्सप्रेस ट्रेन पूछी जाएगी आपसे, विवेक एक्सप्रेस, या तो ऐसे पूछ लेगा विवेक एक्सप्रेस ट्रेन कहाँ से कहाँ तक के लिए चलती है, या फिर सबसे लंबी दूरी की ट्रेन पूछ सकता है कौन सी है। तो ये विवेक एक्सप्रेस बयालीस सौ छियासी किलोमीटर का ट्रैवल करती है डिब्रूगढ़ से लेके, डिब्रूगढ़ कहाँ पे है? डिब्रूगढ़ है हमारा असम में, डिब्रूगढ़ टू कन्याकुमारी, ठीक है ना, समझ गए बात को। डिब्रूगढ़ से लेके कन्याकुमारी तक ये ट्रेन चलती है। अब अगर हम इसमें, मैं आपको ना रेलवे जोन भी है, बट हम रेलवे जोन अभी नहीं कर रहे हैं क्योंकि रेलवे जोन आपके लिए हाँ, ऐसा एज सच कोई क्वेश्चन पूछा नहीं जाता है। वो रेलवे जोन करंट अफेयर में अगर कोई आया है न्यूज़ में तो पूछा जाता है। जैसे मैंने आज आपको कराया था अहमदाबाद का रेलवे स्टेशन करंट में, कल कराया था, सॉरी कल के क्लास में जब मैंने करंट अफेयर सवा ग्यारह बजे आपकी क्लास हुई थी तो उस टाइम पे क्या बताया था आपको मैंने, करंट अफेयर के लिए बताया था ना उसमें, तो पहला ही क्वेश्चन था अहमदाबाद स्टेशन के रिलेटेड, तो उसमें पूछा जाता है, फिर भी मैं वो आपको करा दूंगा, पहले हम बाकी चीज़ें कर लेते हैं इसकी पूरी, ठीक है। और मुझे याद है आपकी किताबें भी रह रही हैं, पाँच छः किताबें मेरे को आपको करानी थी, वो भी मैं आपको कराऊंगा। लास्ट टॉपिक की कुछ बुक्स रह गई हैं, ठीक है, वो भी हम करेंगे। पहले इसको कर लें वर्ल्ड रेलवे। अब पढ़ेंगे हम रेलवे इन इंडिया की जगह रेलवे इन वर्ल्ड।
तो वर्ल्ड रेलवे की बात कर लेते हैं अब हम। वर्ल्ड रेलवे से पहले मैं आपको कुछ और बातें और बता देता हूँ इंडिया से रिलेटेड, तो अभी इसको इंडिया ही रहने देना, जिसने लिख लिया है कोई बात नहीं, ठीक है। अगर हमसे पूछा जाए integral coach factory, integral coach factory कहाँ पे है? जहाँ पे ये रेल वगैरह बनती है ना, तो उनकी कंपनियों के नाम भी पूछ ले जाते हैं आजकल कहाँ पे कौन सी है। तो इंटीग्रल कोच जहाँ पे डिब्बे बनते हैं, इंटीग्रल कोच फैक्ट्री, तो आपको बता देना है कहाँ पे, तमिलनाडु, ठीक है। तमिलनाडु में क्या है, इसकी कंपनी है। और अगर आपसे पूछा जाए रेल कोच फैक्ट्री, वो इंटीग्रल थी, ये रेल है, नाम में थोड़ा सा फर्क होगा बस, इसमें ही कंफ्यूजन होती है। रेलवे कोच फैक्ट्री, तो रेलवे कोच फैक्ट्री के बारे में पूछूं तो मैं आपको क्या बताओगे, कपूरथला पंजाब, ठीक है। लिखते जाओ, कुछ भी नहीं छूटेगा। आपने पिछले पहले क्वेश्चन भी देखे, देखो बिल्कुल नोट्स से मिल रहे होंगे आपको। अगर एक दो बाहर हैं तो उसको आप नोट कर लीजिए, क्योंकि कुछ हंड्रेड परसेंट कभी कोई चीज़ हो नहीं सकती। हाँ, बट ट्राई रहती है कि पूरा ही कराया जाए, बट फिर भी कुछ ना कुछ क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछ ही लेता है, ठीक है। तो वो भी आपको आ जाएगा अगर आप इसको अच्छे से पढ़ रहे हो तो। जैसे मैंने आपको कल लास्ट क्लास में हिस्ट्री की में, कल का मतलब है लास्ट क्लास हिस्ट्री में जब आपको मैंने करके दिखाया था, ठीक है। इंडियन अर्थ मूवर्स लिमिटेड, ऊपर लिख देता हूँ, इंडियन अर्थ मूवर्स लिमिटेड, ये कंपनियों के नाम है, कंपनियों का नाम ऐसे ही लिखने हैं आपको, इसको हिंदी में मत कर लेना। अर्थ मूवर्स लिमिटेड, ठीक है। तो ये कहाँ पे है? बेंगलुरु कर्नाटक में। कहाँ पे है? बेंगलुरु कर्नाटका में, ठीक है बच्चों। मोटिवेट रहा करो हमेशा, एग्जाम होंगे थोड़ा सा डिले होंगे क्योंकि कोरोना वायरस की वजह से डिले हो गए हैं, ठीक है। चलें आगे, अब पढ़ते हैं हम रेलवे का विश्व इतिहास। करें शुरू विश्व इतिहास को रेलवे के। चलिए रेलवे का विश्व इतिहास कर लेते हैं हम, फिर इसके बाद हम आगे क्या करेंगे बताओ। इसमें जो मैंने आपको रेलवे जोन बताए वो कर लेंगे। अगर आप कहो तो मैं आपको पहले क्वेश्चंस करा देता हूँ और जो हमारी पहली बुक रह गई ना उनको कर लेते हैं। विश्व इतिहास हम कल की क्लास में कर लेंगे, क्योंकि फिर वो आधा अधूरा टॉपिक रह जाएगा, पूरा हो नहीं पाएगा आज की क्लास में, क्या फायदा उस चीज का। तो जो हमारी कल की बुक्स रह गई हैं वो कर लेते हैं हम, ठीक है। चलिए, तो अब ना हम कल क्या पढ़ेंगे इसमें, कल पढ़ेंगे वर्ल्ड रेलवे, ठीक है। तो कल कर लेंगे हम ना पूरा वर्ल्ड रेलवे को। तो अब हम कर लेते हैं जो हमारी बुक्स को, बुक्स जो रह गई थी लास्ट क्लास में, तो बुक्स कर लेते हैं। आप बताइए लास्ट बुक हमने कौन सी करी थी जिससे मुझे याद आ जाए, कमेंट कीजिए जल्दी से।
हाँ तो लिखिए बुक, आपकी जो बुक्स रह गई थी वो लिखवा देता हूँ। लिखिए, जैसे मेरे को याद है मैंने यहीं से छोड़ा था, तो सत्यार्थ प्रकाश, ये बुक्स रह गई थी ना लास्ट टॉपिक में, वो कर लेनी है। सत्यार्थ प्रकाश, जिसने और जो क्लास को पहली बार देख रहा है वो इससे पिछली क्लास जाके देख लेना प्लेलिस्ट में, वहां पे मैंने आपको आधुनिक काल की जितनी भी महत्वपूर्ण बुकें पूछी जाती है एग्जाम में वो सारी करवाई थी। तो ये किसके द्वारा लिखी गई थी? दयानंद सरस्वती जी के द्वारा, दयानंद सरस्वती। ठीक है, आगे चले, चलिए, तो ये बुक लिख लिया आपने। अगली बुक है इंडिया अनरेस्ट, अनरेस्ट, ठीक है, तो ये किसने लिखी थी? अब कुछ बुक रिपीट हो जाए तो वो कोई दिक्कत नहीं है, आप उनको मत लिखना, रिवीजन हो जाएगी आपकी। वैलेंटाइन चिरोल ने, किरोल भी बोल सकते हैं इसको, ठीक है, इन्होंने लिखी थी। अगली बुक है गुलामगिरी, गुलामगिरी। अब हिंदी इंग्लिश में बुक सेम ही रहेगी भाई। गुलामगिरी, गुलामगिरी बात करें तो ज्योतिबा फुले, महात्मा ज्योतिबा फुले, महात्मा गांधी नहीं, महात्मा ज्योतिबा फुले, इनको ये टाइटल मिला हुआ था महात्मा का, ज्योतिबा फुले जी ने ये किताब लिखी थी। ठीक है, चले आगे, कुछ किताबें और है हमारे पास अभी, जैसे the hit for self culture, the hit for self culture, तो ये किसके द्वारा लिखी गई है? लाला हरदयाल, लाला हरदयाल के द्वारा ये किताब लिखी गई है। चलें आगे, अब अगली किताब देखें। अगली किताब लिखिए द गिल्टी मैन। ये किताबों के नाम है, ऐसे ही उन्होंने राइटर्स ने लिखे हैं तो ऐसे ही मैं आपको बता रहा हूं। The guilty man for partition, इसका हिंदी में बोलूं तो इसका मतलब क्या हुआ है कि भारत के विभाजन के लिए कौन गिल्टी था, मतलब दोषी कौन था, ठीक है, for guilty man for partition. तो ये किसके द्वारा लिखी गई है? राम मनोहर लोहिया, राम मनोहर लोहिया। आजकल तो ये नाम बहुत फेमस है क्योंकि इस नाम पे एक हॉस्पिटल भी है ना दिल्ली में। एक किताब और रह गई है, उसको और लिख लेते हैं, द इंडियन, इंडियन नहीं इंडिया कर लीजिए इसको बस, इंडिया विंस फ्रीडम।
ठीक है, आपको pdf इनकी नोट्स की भी मिलेगी। आपको मैं इनके लिए एक प्रॉपर पूरा हिस्ट्री के नोट्स की pdf दूंगा। क्वेश्चंस की तो आपको डेली मिल ही जाती है ग्रुप में, Telegram पे, वहां पे ज्वाइन कर लीजिए। ठीक है, मौलाना अबुल कलाम आजाद, ठीक है, ये किताब इन्होंने लिखी थी मौलाना अबुल कलाम आजाद जी ने। ठीक है, तो ये हो गई आपकी जो किताबें बच गई थी, इंडिया विंस फ्रीडम, समझ गए। तो ये सारी हो गई हमारी अब किताबें। अब हम क्या कर लेते हैं, अब हम कर लेते हैं कुछ क्वेश्चंस जो आज हमारे सामने क्वेश्चंस हम मैं लेके आया हूं आपके लिए। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, मराठा से संबंधित है कुछ क्वेश्चन, कुछ हमारे मिसलेनियस हैं, कुछ क्रांतिकारियों से संबंधित है। तो देखते हैं आपको कितने क्वेश्चंस आते हैं। तो मिक्स ही समझो आज वाले क्वेश्चंस को भी। ठीक है, तो चलिए अब क्वेश्चंस को शुरू करते हैं। मैं कैमरे को ऑन कर लेता हूं आप सभी के लिए। ठीक है, तो मैंने अब कैमरा आपके लिए लगा लिया है। अब हम करने वाले हैं सारे क्वेश्चंस को। ठीक है, चलिए, आपकी किताबें पूरी हो गई हैं मॉडर्न इंडिया की। अभी मेडाइवल की और एंशिएंट की मैंने किताबें नहीं कराई हैं, अभी ये आधुनिक इतिहास की किताबें करा दी हैं। चलें आगे। तो ये रहा क्वेश्चन, मैं इधर आ जाता हूँ। क्वेश्चन क्या कहता है, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में सहायता हेतु, आज मैं हिंदी में क्वेश्चन लाया हूं सारे, ठीक है, क्योंकि इंग्लिश वाले तो हिंदी समझ लेते हैं बट हिंदी वालों को इंग्लिश समझ नहीं आती है। ठीक है, मेरे को कैमरा ना इधर नीचे ही करना पड़ेगा क्योंकि फिर ऐसे लगता है कि हम्म, ठीक है, इस क्वेश्चन में यहाँ पे रख लेते हैं। बताइए तो भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में सहायता हेतु निम्नलिखित में से कौन से संगठन की स्थापना भारत के बाहर नहीं की गई थी? तो भारत के बाहर कौन से संगठन की स्थापना नहीं की गई थी? अगर बात करें यहाँ पे हम तो इंडिया हाउस भारत के बाहर बनती है। अभी ये मैं पढ़ाने वाला हूं आपको, मैंने पढ़ाई नहीं है ये तो, अभी ये टॉपिक्स पे हम पहुंचे ही नहीं है। गदर पार्टी भारत के बाहर बनती है, बर्लिन तो नाम से पता चल रहा है भारत के बाहर बनती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा हिंदुस्तान समाजवादी गणतंत्र संस्था। ये कहाँ बनाई जाती है? भारत में। ठीक है, एग्जाम देखो कब आया है, 22 अप्रैल 2016, सेकंड शिफ्ट, रेलवे एनटीपीसी। ठीक है, एनटीपीसी के क्वेश्चन है, कुछ एसएससी के भी हैं, सभी एग्जाम्स के हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से एक व्यक्ति ब्रिटिशों द्वारा फांसी पर चढ़ाया गया स्वतंत्रता संग्राम क्रांतिकारी नहीं है। तो आपको पता है भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव तो तीनों साथ ही में थे, तो चंद्रशेखर आजाद नहीं है इसमें। ठीक है, तो 26 अप्रैल 2016। अब ये ध्यान से देखो, फांसी पर चढ़ाया गया पूछा है, स्वतंत्रता संग्राम में तो ये थे क्रांतिकारी, बट ऐसे नहीं थे जिनको फांसी दी गई हो। ठीक है, तो ये ऐसे क्वेश्चन था। चले आगे, इसका आंसर क्या हो जाएगा? चंद्रशेखर आजाद। अभी ना हम ये पूछे नहीं है, जब इनको फांसी वगैरह दी जाती है ना उन्नीस सौ उनतीस, अट्ठाईस, इक्कीस के टाइम पे, तो ये मतलब जो वो टाइम पीरियड है 1920 से 30 40 का, वो टाइम पीरियड मैं अभी आपको पढ़ाऊंगा जब मैं आपको इसको करा दूंगा। ठीक है, चले आगे।
यहाँ पे दो क्वेश्चन है आपके लिए, तो बताइए, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना किसके द्वारा की गई थी, बता सकते हो? तो ऑप्शन क्या क्या है आपके लिए? सुभाष चंद्र बोस, विनायक दामोदर सावरकर, जयप्रकाश नारायण, भगत सिंह। तो आपको ये अभी ना जो क्वेश्चन लेके आया हूँ आज मैं पहले एडवांस क्वेश्चन लेके आया हूँ जो मैं आपको पढ़ाऊंगा बाद में, ठीक है, इसलिए आपको लग रहा होगा ये तो पढ़ा ही नहीं है। तो भगत सिंह ने की थी, क्योंकि अभी हमने ना ये क्रांतिकारी पढ़े हैं ना अभी हमने इनके बारे में कुछ जाना है, तो अभी हिस्ट्री तो काफी बची है हमारी, सब करने वाले हम। रेलवे के बाद हम वही करेंगे, क्या, सोशल रिफॉर्म्स, मतलब जितने भी हमारे सोशल रिफॉर्म्स हुए थे ना हमारे भारत में, पहले उनको करेंगे हम, सामाजिक सुधार जिसको हम कहते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने स्वतंत्रता, अच्छा इसमें एक क्वेश्चन और इधर रह गया, ये देख लो, यहाँ पे ये क्वेश्चन है, भगत सिंह और उसके साथियों द्वारा, साथियों ने किससे बदला लेने के लिए ब्रिटिश अधिकारी जॉन सैंडर्स की हत्या की? तो किस चीज के लिए बदला लिया था इन्होंने? रामप्रसाद बिस्मिल की मौत नहीं, उससे इनका कोई मतलब नहीं था। चोरा चोरी की घटना से भी कोई मतलब नहीं था। भाई जब इन्होंने लाला लाजपत राय की मौत होती है तो उस चीज का इन्होंने बदला लिया था, क्योंकि लाला लाजपत राय जी के सिर में लाठी लग गई थी और उनकी मृत्यु हो गई थी, तो उसी चीज का बदला किससे लिया इन्होंने? सैंडर्स से लेने का सोचा, उसी के लिए इसके ऊपर बम गिरा गया था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी, ठीक है। और देखो दो बार पेपर में पूछा गया, तीन अप्रैल मई को और नौ अप्रैल को 2016 में, सेम शिफ्ट, मतलब 2016 के सेम एग्जाम में दो शिफ्ट में अलग अलग बार पूछा गया। चलें आगे। अब जो एनटीपीसी की तैयारी कर रहे हैं उनको पता चल गया होगा कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं। निम्नलिखित में से किसने स्वतंत्रता आंदोलन के एक अंश के रूप में चिटगांव शस्त्रागार छापा में भाग लिया था? तो अगर हम यहाँ चिटगांव शस्त्रागार छापा की बात करें तो यहाँ पे कौन है आंसर बता सकते हो? गणेश जोशी, अनंता वेडंदर, कल्पना चावला, प्रीतिलता वाडेदार। तो इसका ये हो जाएगा आंसर प्रीतिलता वाडेदार, ठीक है। ये आपको डिटेल में मैं सारे टॉपिक्स पढ़ाऊंगा, ये मत सोचना बस आंसर क्वेश्चन बता रहे हैं सर, इनके बारे में तो हिस्ट्री तो बता ही नहीं रहे, क्योंकि मैंने अभी पढ़ाया नहीं आपको, बीच में से ऐसे कुछ भी बताऊंगा तो समझ नहीं आएगा। तो टॉपिक वाइज चल रहा है, आप समझते जाइए। चले आगे, चलिए इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। निम्नलिखित में से कौन से स्वतंत्रता सेनानी ने जेल की दीवारों पर महाकाव्य कमला लिखा था? तो बताइए किसने लिखा था? चार ऑप्शन है, मदन मोहन मालवीय, वी डी सावरकर, शरद चंद्र, बटुकेश्वर दत्त। तो ये जो लिखा था कमला, ये वी डी सावरकर जी ने लिखा था जेलों की दीवार पे, ठीक है। चले आगे, अगला क्वेश्चन ये रहा, दिख रहा है ना आपको ऑप्शन? हाँ।
बिपिन चंद्र पॉल सहित तीन लोकप्रिय स्वतंत्रता सेनानी लाल बाल पाल के रूप में जाने जाते थे, उनमें से अन्य दो कौन है? तो लाल बाल पाल की बात हो रही है, ठीक है, तो बताइए उनमें से अन्य दो कौन है। तो पता है एक तो आपको बिपिन चंद्र पॉल दे दिया इन्होंने, लाल से क्या हो जाएगा? लाला लाजपत राय, और बाल से बाल गंगाधर तिलक, और पाल से बिपिन चंद्र पॉल, ठीक है, क्लियर। आगे चले, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। हाँ ये देखो थोड़े से ना धुंधले क्वेश्चन होंगे बट आपको क्लियर दिख रहे होंगे, मैं बोल दूंगा। नाना फडणवीस का मूल नाम क्या था? एसएससी में आया हुआ है, सीएचएसएल एग्जाम में, ठीक है। तो बताओ नाना फडणवीस का मूल नाम क्या था? आज अब की बार जो pdf मिलेगी इन क्वेश्चंस के आंसर के साथ मिलेगी आपको, अब तक मैं आंसर नहीं दे रहा था बट आज वाली में आपको आंसर मिलने वाले हैं, क्लियर। तो इसका आंसर बताइए, इसका आंसर क्या होगा? बालाजी जनार्दन भानु। अब जिसने भी अब तक, अब ये जितने भी क्वेश्चन करा रहा हूं मैं मराठा एम्पायर के करा रहा हूं, मराठा साम्राज्य के। पहली क्लास मैंने मराठा साम्राज्य की कराई है Modern history में, जहां से मैंने शुरू की है। तो आपको सभी को क्या करना है कि मराठा साम्राज्य की पहली क्लास देखनी है जिसने नहीं देखी है, ठीक है। उसके नो, अगर जिसने देख लिया नोट्स ओपन करो, अगर कुछ नया मिलता है तो उसमें ऐड कर लो लाइन डाल के, ठीक है। और कुछ नया नहीं मिलता है तो आप देख लो कि आपने रिवीजन कितनी की है, आंसर आपको याद है कि नहीं। तो नाना फडणवीस का मूल नाम था बालाजी जनार्दन भानु। चलें आगे। शिवाजी के गुरु कौन थे? याद होगा, ये मैंने कराया हुआ है आपको। शिवाजी के गुरु, तो शिवाजी के गुरु थे संत रामदास, ठीक है। चलें आगे। एसएससी टैक्स असिस्टेंट में ये आया हुआ क्वेश्चन है। देखो साफ नहीं दिख रहा होगा, मैं बोल देता हूं। उस मराठा राजा का नाम बताइए जो औरंगजेब से बहादुरी से लड़ा। औरंगजेब से बहादुरी से कौन सा मराठा राजा लड़ा था? तो आपको पता होगा, शिवाजी को मैंने आपको इतने अच्छे से पढ़ाया है, बताया भी, और ये कि औरंगजेब से इसकी लड़ाई हुई थी, औरंगजेब ने इसको पकड़ भी लिया था, तो ये शिवाजी इसका आंसर हो जाएगा। चलें आगे। तो बस आज के इतने ही क्वेश्चन है हमारे पास, आपको होप सो समझ आए होंगे। रेलवे का अब विश्व इतिहास हम कल करेंगे, कल पूरा विश्व इतिहास कर देंगे, फिर हम करेंगे सामाजिक सुधार, भारत में सामाजिक सुधार, ठीक है। तो चलो थैंक यू वेरी मच। आप सेशन को लाइक कर दीजिए जिसने लाइक नहीं किया है, Share कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, जो भी आपके दोस्त भाई बंधु तैयारी कर रहे हैं उनके सभी के साथ, और चैनल को Subscribe कर दीजिए अगर आप चैनल पर नए हैं, और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा जिससे आपको हमारी फ्यूचर क्लासेस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you for watching, share कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। Thank you.